हम है न seminar उस देश में रहते हैं जहाँ पर हमें अगर पता चले कि अगली राच से एक रूपया पेटर्ल का लेकर अगर आजाती हैं हमिह बात अलग है कि बाद में पान्च किलो खराब हो जाए है उनसे उन्हें परक परते परता नहीं है और मैं तो बात करने वाला हूँ free की जी हाँ और free का नाम लेते हैं न मेरे दिमाग में सिर्फ एक ही नाम आता है आपको पता होगा कि background music की आपके चैनल पर क्या एहमियत है और कितना जरूरी होता है background music और वो अच्छा होना भी जरूरी है और जब बात करते हैं free के music की या फिर paid music की paid music में बहुत सारे options है market के अंदर जिसके बारे में बात नहीं करना चाहता क्योंकि मैंने बात किया है free के बारे में सब्सक्राइबर उसके होंगे और वहां पर आप लाग हो गाना अपनी चोईस के अगोरिंग डाउनलोड कर सकते हैं but with the one condition only कि जो भी गाना आप डाउनलोड करेंगे जो भी गाना आप यूज करना चाहते हैं अपनी किसी भी वीडियो में आपको उस गाने के नीचे अपने description में उसके credit details डालने पड़ेंगे which is fine I guess अगर आपको गाना समझ में आथा तो I'm sure कि आप यह कर सकते हैं बहुत से लोग करते भी हैं लेकिन अभी recently क्या है कि YouTube में कुछ policy changes हुई है और उसके चलते अगर आपके पास rights भी है किसी भी copyright चीज को use करने के फिर भी वो उस video को या फिर आपके channel को demonetization कर सकते हैं उस लेकर अब तक मैंने वहीं से सारे गाने यूज किये हैं वो है YouTube की free music library I don't know आपको शायद यह पहले से पता हो शायद ना पता हो लेकिन अगर नहीं पता है तो मैं आपको अपनी screen पर लेकर चलता हूं दिखाता हूं कि किस तरह से आप download कर सकते हैं ton of songs there and you can choose it according to your mood according to your taste and just download कर करें यूज करिये नाथिंग एल्स कोई credit detail नहीं कोई disclaimer नहीं कोई description detail नहीं और लाइफटाइम फ्री है तो जादा time waste नहीं करते हैं screen पर चलते हैं और दिखाता हूं कि कैसे आप find out कर सकते हैं all right guys जैसे कि आप जेख रहे हैं मैं अचेको अपनी screen पर आपको अपने मुताबिक जो भी आप अपना ब्राउजर यूज करते होगे उसके आप अपन करेंगे मैं उसका हूं Google Chrome so Google Chrome में open होने के बाद आपको जाना है अपने YouTube चैनल पर जिस भी तुरह आप जो भी आपका चैनल हो इसमें studio में जाना है और left side में सबसे down में option दिखेगा जैसे option दिख रहे होंगे playlist चैनल एक comment, subtitle, monetization and audio library आपको audio library पर क्लिक करना है जो आपको लेकर जाएगा एक different tab पर जो कि कुछ इस तरह का दिखता है और यहां पर आप देख सकते होंगे new, new, that means यह newly added music है, आप sound effect भी यूज कर सकते हैं आप यह free music भी यूज कर सकते हैं और trust में यह बहुत बड़ी list है और इसके according आप यह नहीं है, basically आपको जो ध्यान देना है वो है attribution, यहाँ पर एक last column है attribution का, आपको इस पर click करना है यहाँ पर दो options है, attribution not required and attribution required, attribution required मतलब जो मैंने आपको पहले बता है NCP की तरह आपको जो credits है वो आपने description में डालने पड़ेंगे, मैं generally इस पर click नहीं करता मैं सीधा attribution not required पर click करता हूँ, जिससे सिर्फ वही song रह जाते हैं, जिनमें आपको कुछ भी डालना नहीं है, copy paste नहीं करना, कोई issue नहीं है जैसे ही आप किसी भी song पर click करेंगे, so वहाँ पर, वहाँ पर लिख जाए, वहाँ पर नीचे लिखावा है और अगर आपको गाना सुनने में अच्छा लगता है, तो you can simply download it from here, okay, and इसी तरह से same process को use करके आप जितने भी आपको ये song बिखाई दे रहे हैं, जो भी आपके मंचाहे तरीके से आपको अच्छा लगता है, आपके mood के according, आपके taste के according, आप उसे दाउनलोड कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं for lifetime free, इतना ही नहीं है, sound effects भी इसके अंदर दिये गए हैं, उसमें जाके आप especially sound effects भी यूज कर सकते हैं, instrumental sounds भी यूज कर सकते हैं, अपने mood के according, आप जो भी songs पसंद करते हैं, जिस भी तरह का mood हो, happy, international, dramatic, romantic, angry, जो भी आपकी वीड कर सकते हैं, इसके अपने mood के according, songs को चूज कर सकते हैं, आपका जो भी genre हो, raw, cinematic, classic, जो भी आपको तीक लगे, hip-hop, जो भी आपको तीक लगे, वाफ, in particular categories के according, अपने choose, select कर सकते हैं, आपको दाउनलोड कर सकते हैं, तब्सक्र पलिक कर देना है, जो भी तो अच्या लगता है and you can check it right there कि ये ओल्री सोंग डाउनलोड हो चुका है so I'm sure कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है so please commenting down low let me know